मित्रों, क्योंकि कल से इस विषय पर कई आ, इसका इतिहास भी है और ये समस्या ऐसा नहीं है कि कल ही प्रारंभ हुआ और आज उसकी चर्चा हो रही है। और ये समस्या भूमि से जुड़ी हुई है। जब कोकराझार और उसके इलाके में धुबरी और सरहद के पार से लोग आकर बसने लगे और जमीन अधिग्रहण करने लगे, कब्जा करने लगे, ये समस्या तब की है। और ऑल बोडो स्टूडेंट्स यूनियन ने इस विषय को उन्नीस सौ सतासी में उठाया था। उन्नीस सौ तिरानवे में पहली घटनाएं हुई जिसमें लगभग पचास अल्पसंख्यक लोग मारे गए, वो मूल रूप से बांग्लादेश से आए थे। चौरानवे में ये सौ लोग की हत्या हुई यहाँ। और इसी प्रकार की घटना में उन्नीस सौ छियानवे में लगभग सवा दो लाख लोग विस्थापित हुए थे। दो हज़ार आठ में भी लगभग सौ लोगों की हत्या हुई थी। जब असम की सरकार, केंद्र की सरकार इस पूरी समस्या से अवगत है, तो आखिर ये सरकार ये सांप्रदायिक दंगा की परिस्थितियों को जान करके भी ये सांप्रदायिक दंगा को क्यों भड़कने दे रही है? भारतीय जनता पार्टी इस सवाल का सीधा उत्तर उनसे जानना चाहेगी। मित्रों, ये भी पता चला है कि फिर से सरकार प्रणब जी के आने पर पहला तोहफा इस देश को पेट्रोल की कीमत में सत्तर पैसे बढ़ा करके दे, सत्तर, सत्तर पैसे प्रति लीटर बढ़ाया गया। देश का पहला तोहफा था देश के नए राष्ट्रपति का, जिसका हम स्वागत करते हैं। लेकिन सरकार का ये लोगों को ये पहला तोहफा था और उनके कार्यभार संभालने के बाद अब लगता है कि सरकार पेट्रोल के बाद अब एलपीजी और डीजल की भी कीमत बढ़ाने का प्रस्ताव पर विचार कर रही है, जो देश के प्रधानमंत्री के पास एम्पावर्ड ग्रुप ऑफ मिनिस्टर्स के प्रस्ताव के बाद लंबित है। We are concerned at and we understand that the first gift to the nation after the swearing in of the after the election of the President of India, Shri Pranab Mukherjee, has been the Congress and the U P A's gift to the country is a seventy paise rise in prices of petrol. And when he has taken charge, which we, which the Bharatiya Janata Party would certainly welcome now, now there is a proposal to enhance and hike the rates of L P G and diesel. The Bharatiya Janata Party would like to know that this is the second gift to the nation immediately after the president has been sworn in.
We'll certainly like to know about it. अगर आपके और कोई सवाल हो तो आप पूछ सकते हैं और इस विश्वास के साथ कि बहुत कठिन सवाल नहीं होंगे। अगर हाँ, हमें पता चला है कि बाबा अन्ना हजारे के अनशन के स्थल पर कुछ कांग्रेस के सदस्यों ने, कुछ एनएसयूआई के सदस्यों ने हंगामा करने का प्रयास किया है। यह अशोभनीय है, अस्वीकार्य है और इस देश में किसी भी व्यक्ति को, समूह को लोकतांत्रिक तरीके से अपने बात को रखने का, धरना प्रदर्शन में भाग लेने का अधिकार है। कांग्रेस की इस बेचैनी को हम स्वतः हम जानते हैं, हम समझ सकते हैं कि आज भ्रष्टाचार के मामले में उनमें एक प्रकार की घबराहट है, लेकिन इस प्रकार की घटना, जिस प्रकार से लोग और उनके कार्यकर्ता अन्ना हजारे और उनकी टीम को के खिलाफ कार्रवाई करना चाहते हैं, संघर्ष करना चाहते हैं, आतंक बनाना मचाना चाहते हैं, ये भारतीय जनता पार्टी इसकी पूरी तौर से भर्त्सना करती है। We condemn the act of certain Congress activists who wanted to disrupt the dharna of uh, Shri Anna Hazare and his team. It's unacceptable, it's undemocratic, and every individual has a right to put forward his point. Well, we understand, the Bharatiya Janata Party does understand that there is a enormous restlessness in the Congress circle about the charges of corruption. We do understand that. But we like to tell the people and even the team Anna Hazare that it is not very unusual. They did it for Ramdev in Ramlila grounds. They have made certain, it has happened with their activists in the court premises. Though we have all the sympathies with them, but they have to be aware that this is a part of the culture when they fail to meet the standards of protest. So it's not very unusual, but we stand by the team Anna as far as any disruption or any disturbance which is being caused to them personally. And I'm sure all people and all the political parties in this country would agree that every individual has a right to protest and make their points. We are concerned deeply about it.